तो ऐसे हम पर यह रहा दोस्तों मेरे पास Vivo V23e स्मार्टफोन और हम पर यह रहा 50 Megapixel का Tribal Rear Camera आपको मैं इसी स्मार्टफोन की इसी वीडियो में कुछ क्यामरा के सेटिंग्स बताऊंगा बहुतरिन सेटिंग्स आपको बताऊंगा बहुतरिन शॉट्स के लिए तो आप आना दुस्तों इस वीडियो को एंड तक देखना वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल परना है तो सब्सक्राइब करके बैल ऐकून पर प्रेस करके रख लेना तो चलिए हम पर कैमरा एप ओपन करते हैं एक एक फीचर आपको मैं एक्स्प्लें करके बताऊंगा तो चलिए हम पर सबसे पहले आपको मिलता है रात में फोटो क्लिक करने के लिए नैट मोड और इसके अलावा हम पर नैट मोड में आप मैक्सिमम जूम कर सकते हैं 10x तक आपको अल्ट्रा वाइड अंगल में अब आप नार्मल मोड में हैं अभी चार लोग का फोटो लेना है तो चार लोग नहीं दिख रहे हैं क्यामरा में दो ही लोग दिख रहे हैं क्यूंकि पीचे हटने के लिए जागा भी नहीं है तो उस वक्त क्या करेंगे हम 0.6 आपको इसके अलावा आपको हम पर next मिलता style, आप हम पर click करके कुछ effects select कर सकते हैं, जो effect आपको अच्छा लगे, उसको select करके हम पर net board में photos ले सकते हैं, इसके अलावा आप मालो आपने इस effect को select कर लिया, अब इसके capacity को आप थोड़ा कम करना चाहते हैं, तो हम पर इस तरह से यहाँ स को देखकर आप पता कर सकते हैं, अपने smartphone को आपने कितना सीधा पकड़ाया बोलकर, इसके अलावा आपके हम पर मिलता है countdown, यहाँ से आप कर सकते हैं, तो आपको हम पर मिलता है frame, मतलब आप जो photo क्लिक कर रहे हैं, वो photo का size कैसे है नाची, यहाँ पर change कर सकते हैं, photo का size रख सकते हैं, इसके अलावा आते हैं भी next portrait mode, यह होता दोस्तों background को blur करके photo लेने के लिए portrait mode, अगर आपको background blur करके photo लेना है, तो आपको इस mode में आना होगा, इस बोके पर आप किलिक करके, यहाँ से आपने जो background जो blur हो रहा है ना, इसकी cabbage studio का कम जादा कर सकते हैं, आप aperture इसको कम करेंगे, तो यहाँ पर blur जादा होगा, और ज्यादा करेंगे aperture, तो blur कम होगा दोस्तों background, अपने इसाप से आपको जो अच्छा लेकर रख लेना, और आपको कुछ effects भी मिलते हैं, यहाँ पर blur के रख लेना दोस्तों आपको जो अच्छा लगता है, चले इसके अल इसके अलाओ यहाँ पर beauty regarding आपको मिलते हैं, और capacity को कम जादा भी कर सकते हैं, और आप कहाँ पर इसको तो internet चाहिए, इसको तो छोड़ देते हैं, तो चीले, इसके अलाओ यहाँ पर आते हैं next style, यहाँ पर भी आपको कुछ यह effects मिलते हैं, जो effect आपको अच्छा लगते, जो filter आपको अच्छा लगे, उसको select करके आप photos ले सकते हैं portrait mode में, इसके capacity को यहाँ सी कम जादा भी आप कर सकते हैं, इसके अलाओ यहाँ पर इसी तरे line पर हम click करेंगे, तो यह features तो आपको माने पहले ही बता चुका हूँ, आपको यहाँ पर AI भी मिलता दोसों, इसको भी maximum आप यहाँ पर zoom कर सकते हैं 10x तक, इसके अलाओ आपके हम पर इसमें भी कमाल की बात यहाँ के 0.6 मतलब ultra wide angle मिलता है, तो चलिए हम पर अभी तो normal mode में हैं हम, यह जो conquer रखे हैं हम पर इस side में, यह नहीं दिख रहे हैं, इस phone में, normal mode में, हम पर मैं ultra wide angle करूँगा, तो यह पर इस side में दिख रहे हैं, तो यह आपको तो पता हो गया होगा भी, पहले भी हम आपको मैंने explain करके बता चुक हूँ, इसके अलाओ आपको filters मिलते हैं, जो filter आपको अच्छा लगे, उसको select करके, यहां से आप photos ले सकते हैं, आपके हम पर light effects भी मिलते हैं, जो आपको अच सामने ले कर जाएंगे camera, तो बलर दिखता है तो अब यहां पर इस super macro को on करेंगे, तो कोई भी चीज के सामने ले कर जाएंगे camera, तो blur ने देखेगा details में देख सकते हैं, आप कोई भी चीज को details में देखना चाहते हैं, तो इस super macro को on कर सकते हैं, यहां पर भी आपको AI मिलत पर और फ्राइगा हमेशा है देखता है इसके आलावे यहां पर ऑ्स रहे करेंगे तो रहाट में फोड में फोडो चिलिक करते तो यह तो फीचर्स आपको माने बताएं इसमें भी कुछ ज्यादा नहीं है चले इसके लिए आपको मिलता है वीडियो मौड आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करना हो तो आना होगा इस वीडियो मौड में आप हैं पर मैक्सिमम जूम करना चाहिए तो 10x तक जूम करके आप चले इसके आलावा him Sam face को नहीं और वीडियो रोकॉर्डिंग करते हैं इसके आलवा आप एस सेवन कर सकते हैं कर सकते हैं वीडियो की क्वालिटई को और इसके एलाव पर फ्रेम रेत्ट रख सकते हैं सकते हैं इसके अलाव यहां इस पर हम क्लिक करेंगे तो यह है दूस्तू इसको ओन करने के बाद आप विडियो ATTEND truck phone को हिलाएंगे तो am Benio में ऐसा लगेगा कि आपने phone को हिलाया ही नहीं ऐसा लगेगा तो इसको on कर सकते हैं यहना दुसों क्या बहते हैं स्कून आपका विडियो कशेक नहीं होगा और यहांपर फिलाशट का mode से photos ले सकते हैं और इसके अलाव हैाँ पर आपको piano मिलता है मतलब panorama अब मारलो भुटी बड़ा प्लेस है ऊप्लेस को आप लेनी जाते हैं तो इस panorama में आकर इस तरह से click करके धीरे धीरे इस तरह से आपको पूरा प्लेस बता जाना है पूरा प्लेस एक ही फोटो में आ जाता है इसके अलावा इसी मोर में आने के बाद आपको लाइप फोटो भी मिलता है इसी तर आपको इस प्रो मोड में मतलब सटिंग मिलते हैं आपर इवे दीस आप लाइटिंग कंडिनिशन के साफिस Tables को कमज़ाता कर सकते हैं इसको कम कर सकते हैं और इसके लावा आए क्यामरा दोनों क्यामरा से वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं इसके अलावा आप हम पर More में Dual Exposed और आपको यहां पर यहां पर यह भी मिलता है तो यह भी आप हम पर Use कर सकते हैं यह आप देख सकते हैं इसका हम Effects भी Change कर सकते हैं यहां पर यह ऐसा लगएगा आप यहां से Photos ले सकते हैं ऐसा लगएगा कि यह आपने यहां पर जाकर फोटो लिया है ऐसा लगएगा यह Effects आपको यहां पर मिलते हैं कमाल की Effects है यह तो आप यहां पर यह ले सकते हैं इसके अलाव अभी आते हैं दुस्तों Photo Mode में इस तरी लाइन पर क्लिक करेंगे Settings पर क्लिक करेंगे यहां पर है सब सब बहुत शूटर साउंड इसको आउन करेंगे तो Photo Click करते हैं वक्त साउंड आता है इसके अलाव यहां पर है Mirror Selfie यह Off है यहां से इसको On तो मत कर ले ना लसूँ इसको Off ही करना क्योंकि आपने इस एंगल से Selfie लिया तो Mirror होकर आपने इस एंगल से लिया है बोलकर इससे बता देगा उसलिए मैं तो इसको Off करना चाहता हूँ अगर आप On करना चाहिए On कर सकते हैं नीचे आने के पाद यहां पर है Watermark यहां से आप Time Watermark करेंगे तो आपने इस फोन में जो भी Photo लेते है तो आपने किस डेट पर और किस टाइम पर Photo क्लिक किया है वो Photo के Corner में इस साइड में बता देता है और Model Watermark इसको On करेंगे तो आपने किस फोन में Photo क्लिक किया है वो Phone का Model नमर बता देता है जैसे Vivo V23 यह है ना वोसे बता देता Shoot on Vivo V23 इस तरह से चीले इसके आले हम पर Custom Watermark इस पर आप क्लिक करके हम पर Add Content पर क्लिक करके हम पर जो भी नाम लिक कर डालेंगे वो भी नाम बता देता है जोसरों हम पर Photo के Corner में जो भी आप इस से फोटो लेते हैं ब्याक आने के बाद यहाँ पर है और Shooter इस स्टिंग में आपको आना है आप इस पर क्लिक करके Camera आप ओपन करके कहीं भी स्क्रीन पर टच करेंगे तो Photo क्लिक हो जाता है आप वाइस से भी फोटो से ले सकते हैं ब्याक आने के बाद हम पर Portrait Framing मतलब आप Portrait Mode में है तो Hashtag की तरह Lines दिखने चाहिए नहीं हो यहाँसी आप On-Off कर सकते हैं आप ह्याँ पर इसको आफ है आप अको इसको आप यहाँसे एकقة दिखने तो चले इसके और यहाँए इसका आपकर दिखने काया स्माटफिन दे डिखन लाखर क्या है अगर आपने कुछ गड़ बढ़ कर दिया, fail कर दिया, setting तो आपको हाँ पर reset पर click करके confirm कर देना है, तो जैसे आपने नया smartphone लेने के बाद जैसी setting थी, उसी तरह सारी settings हो जाएंगे, एक और बार वीडियो देखकर आप एक और बार settings कर सकते हैं, तो यह था दोस्तों, वीडिय आपको हाँ पर दिकर आओगा वीडियो क्लिक करके देख लीजिए